वरुन धवन इन दिनों अपनी आने वाली फिल्म बद्रिनात की दुलनिया के प्रमोशन में एक रियालिटी शो में नजर आ रहे हैं हाली में वो सिंगिंग रियालिटी शो इंडियन आइडिल 9 का हिस्सा भी बने वरुन हर बार एनरजी से भरपूर पफॉर्मेंस देते हैं उनसे शो के कंटेस्टन ने एक पफॉर्मेंस की मांग कर दी वरुन धावन स्टेज पर पहुँचकर अपनी पफॉर्मेंस दे रहे थे तब उन्हें उपस मुमेंट का सामना करना पड़ा हुआ यू की पफॉर्मेंस देते हुए उनकी पैंट अच्छानक पड़ गई हाला कि जब वरुन को इस बात का ध्यान हुआ तो उन्होंने इसे बहुत अच्छे तरीके से मैनेज किया तो उसके मुताबिक जब वरुन ने एक कंटेस्टन मालविका से पूछा कि किसी पुरुष में क्या क्वालिटी वो देखती है इस पर मालविका ने कहा कि उस इंसान को शारुखान की तरह रोमैंटिक होना चाहिए और चिन्नई का कुथू डांस आना चाहिए इस डांस को कभी वरुन ने नहीं किया था और स्टेज पर वरुन धवन इस डांस फॉर्म को ट्राइ करने के लिए पहुँचे थे जब वो स्टेज पर आये तो उन्हें अंदेशा हुआ कि उनकी पैंट काफी टाइट है लेकिन मालविकार अपने दर्शकों को किसी भी प्रकार नाराज नहीं करना चाहते थे वरुन इसलिए उस कंटेस्टन के निर्देशों को फॉलो किया और हुआ यूंकि उनकी पैंट पढ़ गई वरुन को इस बात का अंदाजा हो गया कि उनके साथ कुछ अजीब हुआ है इंडियन आइडिल के होस्ट करन वाही ने स्टेज पर आकर माहोल को संभाल लिया